नमस्कार आज मैं आपको खोप्रापाक रेसिपी शेर करने वाली हूँ खोप्रापाक रेसिपी इस तरह है खोप्रापाक बनाने के लिए सबसे पहले एक कड़ाई में 7500 ग्राम शक्कर ले लेंगे और उसमें हम आदा गिलास पानी डाल कर उसकी गाड़ी चासनी बना लेंगे जासनी अच्छी तरह गाड़ी हो चुकी है अब हम ग्यास की प्रापाक लेंगे बन करके उसमें आधा किलो मावा मिला लेंगे तरह बना लेंगे बना लेंगे प्रापक लेंगे प्रापक लेंगे जेगे मावे को अच्छे तरह से मिलाने के बाद अब मुस्ट में 500 ग्राम कोकोनट पाउडर मिला लेंगे को अब मुस्ट में अच्छे म कि अच से आट bord मिलाने के बाद मुस्क्क बाद रिद्धे किल्ग कि ऑमचे कोर अचे के वे अचेनगे ट्याजते टॉस्ट अब हम एक ठाली में घी लगाके उसमें सारा मिश्रन डाल लेंगे और रात भर के लिए ढग कर रख देंगे अब हम इसे काट लेंगे मैंने इसको स्क्वेर शेप में काटा है अब हम इसे सेप करेंगे इस तरह की और भी वीडियो देखने के लिए चाइनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और कमेल करें मैंने फ्वेर चेकश प्रणी बड़ भी चाइनल करें पित्व अड़ते श्ड़ियो देसे काटी अवां आपको जाज़ अवापको झाल करें और को शायाां झाल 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 झाल